हाय दोस्तों, नमस्ते, welcome back to our channel. आज आप लोग के लिए मैं लेकर आई हूँ मिठाई की रेसिपी, वही डबल का मीठा। इसका जो इंग्रेडिएंट्स है आसानी से मिल भी जाता है, जब चाहिए उसको बना सकते हैं। उसका पहले हमारा एक रिक्वेस्ट है, हमारा चैनल को कोई अब तक देखते सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा। बगल में बेल आइकन रहती है, उसको टच करके ऑल ऑप्शन में प्रेस कीजिएगा। उसके बाद मैंने यहाँ कढ़ाई में एक पाव दूध ले रही हूँ, इसको रबड़ी बनाना है। इसको चढ़ा दिए, उसके बाद ब्रेड स्लाइसेस को कट कर रही हूँ। ब्रेड स्लाइसेस मैंने यहाँ चार गो लिया है। इसका जो ब्राउन वाला पार्ट होता है ना, उसको हटा देना है इस तरह से। इसको हटा के चार गो स्लाइसेस करके इसको कट करना है। इस तरह से कट कीजिएगा। तो कट करने के बाद इसको साइड रख दूँगी। तो उसके बाद हम लोग फिर से बीच बीच में दूध को मिलाते रहना है ताकि नीचे जल ना जाए। तो इस तरह से मैंने ब्रेड स्लाइसेस को कट कर दिए। उसके बाद दूध को एक बार अच्छे से मिक्स कर दिए। तो बीच बीच में इसको चलाते रहिएगा, बोलना मत। तो उसके बाद मैंने यहाँ पैन लिया है, चार टेबल स्पून घी डाल रही हूँ। घी का बदले आप तेल भी यूज़ कर सकते हैं, पर ये वाला मिठाई घी से ही बनाया जाता है। तो घी किसी को पसंद नहीं तो आप तेल भी यूज़ कर सकते हैं। अगर घी कम हो तो घी और तेल आधा आधा करके लेके भी यूज़ कर सकते हैं। इसमें मैंने ड्राई फ्रूट्स भी ऐड कर रही हूँ। ड्राई फ्रूट्स अपना पसंद का अनुसार आप ऐड कर सकते हैं। मैंने यहाँ काजू और किशमिश को इसमें डाल के फ्राई कर रही हूँ। इसमें ज़्यादा तेल घी डाल के भी फ्राई कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। मैंने यहाँ इतना ही ली हूँ, तो बाद में कम लगी तो मैंने घी थोड़ा ऐड की हूँ। तो इस तरह से मैंने सारा ड्राई फ्रूट्स को फ्राई कर दिया। उसके बाद ब्रेड स्लाइसेस को मैंने फ्राई करने के लिए डाल दिए। तो मीडियम फ्लेम में रख के ही इसको फ्राई करना होगा, नहीं तो जल जाएगा। इस तरह से गोल्डन ब्राउन कलर आने के तक सारा ब्रेड स्लाइसेस को मैंने फ्राई कर दिए। तो उसके बाद यही पैन में ही मैंने क्लीन करके इसको साफ़ कर दिए। उसके बाद आधा कप लिए चीनी, मतलब छः टेबल स्पून चीनी ली हूँ। तो चार ब्रेड स्लाइसेस को इतना काफ़ी है, अगर ज़्यादा डालेंगे नहीं खा पाएँगे, उतना ज़्यादा मीठा हो जाते हैं। तो इतना डाल के रख दिए साइड में। उसके बाद हमारा रबड़ी देख लेते हैं। तो रबड़ी भी एकदम गाढ़ा हो चुके हैं। तो चाहिए तो आप और भी गाढ़ा कर सकते हैं। तो इसमें मैंने बादाम के पीसेस भी डाल दिए। तो इस तरह से अब गैस को बंद कर दिए, निकाल दिया है, इसको हटा दिए। उसके बाद चाशनी देखते हैं। चाशनी हमारा पाक बनाने का ज़रूरत नहीं है। अब मैंने इसमें इलायची पाउडर और इसमें रंग भी डाले हैं। रंग ऑप्शनल है। इस तरह से देखिएगा, इतना गाढ़ा होता तो ये बन जाता है। उसके बाद मैंने इसी चाशनी में अब ब्रेड स्लाइसेस भी डाल देती हूँ। पाँच मिनट इसको मीडियम फ्लेम में पका लीजिएगा। जब तक ये ब्रेड स्लाइसेस पूरा वो चाशनी को नहीं पीते तब तक रख लीजिएगा। जैसे इस चाशनी को पी लेगी उसके बाद हमारा रबड़ी तो ऊपर डाल देना है। तो इस तरह से और ड्राई फ्रूट्स भी इसमें मैंने ऐड कर रही हूँ। तो चाहिए तो आप इसमें इसका ऊपर मावा भी डाल के सर्व कर सकते हैं। मावा डाल के इसको सर्व किया जाता है।
किसी रीज़न पे हमारा वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। Thank you for watching.